हेलो इस्टुडेंट्स इस वीडियो में सॉल्फ करते हैं कोशन निम्बर वन और यह इस एक्सरसाइज का पहले एक्जाम्पल है फाइफ चेर और फॉर टेबल टुगेधर कॉस्ट रुपीज 5600 वाइल फॉर चेर और फॉर टेबल टुगेधर कॉस्ट रुपीज 4 340 फाइं एक चेर और एक टेबल के कॉस्ट को फाइंट करना है ठीक है तो हमें एज्यूम कर लेते हैं let cost of one chair be rupees x and cost of one table be rupees y ठीक है फिर क्या हो जाएगा अगर एक चेर का कॉस्ट x रुपीज है तो कितना यहां पर चेर पर्चेस किया जारा है 5 chair तो cost of 5 chair क्या हो जाएगा 5x हो cost हो जाएगा 4y रुपीज ठीक है फिर इसके बाद तो equation क्या बन गया दोनों का मिला के total cost कितना हो रहा है 5600 तो according to the question 5x plus 4y equal to 5600 यह एक equation बन गया similarly दूसरा equation भी ऐसी बनेगा यहां पर क्या दिया हो है और while four chair and three table तो four chair का cost क्या होगा एक chair का cost x तो four chair का cost हो गया four x plus three table एक table का y तो three table का हो जाएगा three y equal to four three four zero ठीक है रुपीज तो यह बन गया दूसरा equation आप दोनों equation को solve करते हैं तो यहां पर क्या करेंगे y के coefficient को हम लोग सेम बना लेंगे equation one two तो दोनों को 12 बनाने से काम हो जाएगा तो 12 बनाने के लिए इसको multiply करना होगा three से और इसको 12 बनाने के लिए multiply करना होगा four से तो यहां पर हम लिख लेंगे इस तीज को multiply equation one by three and equation two by four ठीक है तो multiply करेंगे तो क्या आजाएगा five three 15 x plus four three जाए 12 y equal to fifty six hundred इंटो three zero zero three six 18 one carry three five 15 और एक 16 यहां गया एक नया equation इसको नाम देदेंगे equation तीन और इसको multiply करते four four जाए 16 x plus four three जाए 12 y equal to four zero zero four four जाए 16 का six one four three 12 x 13 again one carry four four जाए 16 और x 70 one seven three six zero ठीक है यहां गया equation equation four अब यहां पर y का coefficient सेम बन गया और साथ ही यहां पर दोनों प्लेस पे दोनों जगा प्लस का साइन है तो हम दोगों क्या करना होगा दोनों equation को subtract करना होगा ठीक है जब भी साइन सेम होता है तो subtract किया जाता है तो subtract करेंगे तो यह हो जाएगा 12y माइनस 12y कैंसल हो गया 15x माइनस 16x यह आ गया माइनस x और 16800 तो 17360 माइनस 168 00 तो यह आ गया 6 0 13 में से 8 यह खतम हो जाएगा तो इधर आ गया 560 ठीक है यह माइनस के साइन के साथ आएगा यह बड़ा नमबर है तो दोनों साइट से माइनस- minus cancel हो गया, तो x का value मिल गया हमे, x equal to 560, x हमने assume किया था, किसको chair के cost को, तो chair का cost पता चल गया, rupees 560, अब y के value को find करते हैं, तो 2 equation है हमारे पास, किसी का भी use कर सकते हैं, तो put x equal to 560 in equation 1, तो equation 1 क्या है, 5x plus 4y equal to 5600, तो 5 into 560 plus 4y equal to 5600, ठीक है, 5, 0, 0, 0, 5, 6, 0, 30, 0, 5, 25, 23, 2800 plus 4y equal to 5600, 4y, 2800 उधर जाके minus होगा, तो 5600 minus 2800, तो यह आ जागा, 2800, y equal to 700, 4 धर जाके divide हो जाएगा, तो x और y दोनों का value मिल चुका है अब हमें, तो x हमने किसको assume किया था, x था चेर का cost, तो एक चेर का क्या cost हो जाएगा, rupees 560 और यह हो गया, वन चेर का cost, और एक table का cost हो जाएगा, y था, y और रूपीज 700, ठीक है, तो बस यह find करना था इस question में, complete होगी हमारा question मिलते है next video में, next question के साथ,